So hi friend, good afternoon, मेरा नाम है भानु। आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम जो हमारी वोकैब सीरीज चल रही थी उसको एक बहुत बढ़िया स्ट्रक्चर देने वाले हैं। अब आज से हम लोग क्या करेंगे, उस दिन में न्यूज़पेपर में जो हमारे पांच से दस, कम से कम पांच रखेंगे, जो पांच वर्ड्स यूज हुए हैं उनको लेके चलेंगे। तो जो एक्चुअली वर्ड्स पेपर्स में आ रहे हैं न्यूज़पेपर में उनको लेके चलेंगे। और उसमें क्या देखेंगे हम लोग, वर्ड, प्रोनाउंसिएशन, उसका मीनिंग और वो एग्जैक्ट सेंटेंस न्यूज़पेपर का जहां पे उसको यूज करा गया है। तो एप्लीकेशन भी क्लियर हो जाएगी। और मेमोरी टेक्निक तो जानते हैं फ्रेंड्स, हम लोग कनेक्शन बना के जो मेमोरी टेक्निक लगाते हैं तो वर्ड हम कभी भूल ही नहीं सकते। तो आप हर एग्जाम के लिए रेगुलरली जहां पे इंग्लिश आता है, कैट, एमबीए, गवर्नमेंट एग्जाम्स, काफी ज्यादा इंग्लिश आता है, आप बिल्कुल तैयार होते जाएंगे और इन वर्ड्स को आप भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो न्यूज़पेपर से कनेक्ट करते हुए कहानी बढ़ाएंगे। आइए शुरू करते हैं। हाँ, उस आर्टिकल का नॉलेज वाला पार्ट नहीं देखेंगे, हमें आज सिर्फ जो वर्ड का एप्लीकेशन पार्ट है, इंग्लिश या वर्बल वाला पार्ट, उस पर ध्यान दें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, चैनल सब्सक्राइब कर लेना और अपना Telegram पर भी Concept Tree का चैनल है, वहां पे उसको ज्वाइन कर लो आप। वहां पर भी मैं डेली जीके के पीडीएफ शेयर करता हूं और भी काफी चीजें शेयर करूंगा, ठीक है। तो ये सारे पीडीएफ कोशिश करूंगा कि वहां पे शेयर कर पाऊं मैं, तो वो ज्वाइन कर लेना, ठीक है। पहला वर्ड प्रूडेंट। प्रूडेंट, पहले इसका मतलब देखते हैं और एप्लीकेशन देखते हैं, फिर याद करेंगे। प्रूडेंट का मतलब होता है कॉन्शियस अप्रोच, मतलब कि ऐसे एक्शन, मीनिंग देख लो पहले, acting with care and thought for the future, मतलब कि एक एग्जांपल देख लो, I spend my money prudently, मतलब बहुत ध्यान से खर्च करता हूं, फ्यूचर का ध्यान में रखते हुए खर्च करता हूं, ठीक है। मतलब केयरलेस अप्रोच नहीं, केयरफुल अप्रोच, कॉन्शियस अप्रोच, समझ गए। एप्लीकेशन देखो, द हिंदू न्यूज़पेपर में एडिटोरियल में एक आर्टिकल आता जहां पे कोविड नाइनटीन और इकोनॉमिक एस्पेक्ट उसका इस पर डिस्कशन चल रहा था, उसी की लाइन है, पढ़ लीजिए। The economic collapse is an enormous challenge that needs to be overcome with prudent policy. Covid nineteen की वजह से जो भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आ रही है उससे निकलने के लिए, ओवरकम करने के लिए सरकार को बहुत ही प्रूडेंट, केयरफुल और फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए ऐसी अप्रोच फॉलो करनी पड़ेगी, ऐसी पॉलिसी फॉलो करनी पड़ेगी। अब याद कैसे करें प्रूडेंट, बड़ा सिंपल मतलब है, दो तरीके हो सकते हैं। प्रूडेंट से एक तो पेप्सोडेंट होता है, जिस भी इंसान को अपने दांतों की चिंता है कि उसके दांत लंबे चले, केयरफुली बिल्कुल स्ट्रांग रहे एंड तक, वो पेप्सोडेंट का इस्तेमाल करता है। आई मीन जिस भी टूथपेस्ट का इस्तेमाल कर रहा है, I don't endorse Pepsodent, but मैं एग्जांपल याद करने के लिए पेप्सोडेंट आप याद कर सकते हो, ठीक है। या फिर प्रूडेंट से एक और वर्ड बनता है स्टूडेंट, प्रूडेंट स्टूडेंट। स्टूडेंट अच्छा वो होता है जो बहुत केयरफुल है अपनी लाइफ, जो ज्यादा मस्ती नहीं कर रहा, अपने टाइम को प्रूडेंटली इस्तेमाल कर रहा है, केयरफुली इस्तेमाल कर रहा है कि भाई आज मेहनत करनी, समय बर्बाद नहीं करना है, आज मेहनत करेंगे तब पूरी जिंदगी अच्छी होगी, तो वो होता है अच्छा स्टूडेंट। तो प्रूडेंट से तो पेप्सोडेंट, दांतों की पूरी केयरफुल, सावधान, फ्यूचर के हिसाब से पूरे दांत स्ट्रांग रहेंगे आपके, तो हम केयरफुल अपने दांतों के बारे में, या फिर प्रूडेंट से आप स्टूडेंट भी याद कर सकते हैं। तो स्टूडेंट या पेप्सोडेंट जो आपको अच्छा लगता है कोई एक याद कर लेना, नहीं बोलोगे फिर आप, ठीक है। सेकेंड वर्ड देखिए, हलाबलू। हलाबलू वैसे तो इसके नाम से मतलब दिखता है, बड़ा केओस टाइप का वर्ड है। हलाबलू मतलब अप्रोर या फस, एकदम से कुछ हंगामा टाइप का, यू नो, एक तो अप्रोर टाइप का हो जाना, ठीक है, कि मतलब, अ, गार्डन में स्नेक आ गया तो एकदम से हलाबलू हो गया, उस तरह का यहाँ पे मतलब रहता है। एप्लीकेशन देखो पहले। सो, वही इकोनॉमिक पॉलिसी की बात चल रही थी उस आर्टिकल में जहां पे, अ, कोविड नाइनटीन का इकोनॉमिक एस्पेक्ट की बात चल रही थी। स्टे-, स्टेटमेंट पढ़ लो। There is much hullabaloo about a V shaped economic recovery which is a mere illusion. Actually कई लोग बात कर रहे हैं इकोनॉमिस्ट, सबके मल्टीपल ओपिनियन है, सब लोग ये बात कर रहे हैं, कुछ लोग उसमें से बात कर रहे हैं कि इस साल इकोनॉमिक ग्रोथ कम होने वाली है, डाउनफॉल होगा और अगले साल दोबारा रिकवरी हो जाएगी। तो लोग, कई लोग उम्मीद कर रहे हैं कि वी शेप कर्व रहेगा यहाँ पे, कि अभी नीचे आ रहा है पूरा इकोनॉमिक ग्रोथ, फिर एकदम से ऊपर चला जाएगा। अब कई साइंटिस्ट को मानते हैं, कई इकोनॉमिस्ट को मानते हैं, कई लोग नहीं मानते हैं, वो पूरी बातें चल रही थी। पर जो ये वी शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी की बात चल रही है उसमें there is a much hullabaloo, एक केओस टाइप का, एक फर्स्ट टाइप का, एक अप्रोर है। पीपल are बहुत, मतलब कि कोई बहुत स्ट्रांगली सपोर्ट कर रहा है, कोई स्ट्रांगली अपोज कर रहा है, उस तरह एक केओस टाइप का, ठीक है, इस वी शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी का। तो मतलब समझ गए, there is much hullabaloo because of the snake in the garden. Application clear हो गया ना? बस याद कैसे करना है इसके नाम में, हल्ला बलू मतलब हल्ला, हल्ला मच गया बिल्कुल, मतलब इस, ये नई थ्योरी है, इस पर हल्ला मचा है कि कोई सपोर्ट कर रहा है, कोई अपोज कर रहा है, एक फर्स्ट टाइप का मच गया, ठीक है, चौराहे पर फर्स्ट मच गया इस तरह से। तो हल्ला बलू में हल्ला, हल्ला मच गया, और कितना यूज करते हैं हम लोग, तो याद ही हो गया, ठीक। चलो फैंटम, फैंटम आपने सुना होगा जो कैरेक्टर होता है अपना कार्टून कैरेक्टर, नहीं इसका एक मतलब इंग्लिश में भी होता है, ध्यान दीजिएगा। मतलब फैंटम मतलब समथिंग which is एक, एक इल्यूजन है, मतलब जो रियल नहीं है। सो फैंटम मतलब एक मेंटल इल्यूजन या फिर विच इज नॉट रियल, या गोस्ट भी बोलते हैं, मतलब कि फैंटम का इंप्लाइड मतलब गोस्ट भी होता है, जो, जो सच में नहीं है, विच इज नॉट रियल, ये एक बस मन का इल्यूजन है, ठीक है। एप्लीकेशन देखिए, ये स्टेटमेंट दिया था, अ, थोड़ा फोटो छोटा करना पड़ेगा, हिंदू का ही उस आर्टिकल का एडिटोरियल में आपको मिल जाएगा, देख लीजिए। Uh, this theory has fallen flat in the past decades in developed nations such as America, where the creation of phantom money has not led to inflation. बात एक्चुअली ये चल रही थी, इकोनॉमिक रिकवरी के बहुत सारे तरीके होते हैं, उसमें से एक तरीका ये भी बताया था कि हो सकता है कि भाई any country by the central bank, central bank के थ्रू कोई भी देश नोट सीधे प्रिंट कर सकता है, जितनी भी करेंसी चाहिए उसको प्रिंट कर सकता है। पर कई लोग बोलते हैं कि गलत तरीका होता है, इससे इन्फ्लेशन बहुत बढ़ जाता है। तो उसी काउंटर में कई लोगों ने यह भी बोला है कि ये थ्योरी कि आप बहुत पैसा प्रिंट करोगे तो उससे इन्फ्लेशन होगा, ये थ्योरी भी कुछ केस में फ्लैट हुई है।
जैसे कि कई डेवलप्ड नेशन अमेरिका वगैरह में फैंटम मनी, मतलब जो एक्चुअली इकोनॉमिकली नेचुरली क्रिएट नहीं हुआ है, बस उसे प्रिंट कर दिया गया है, ऐसा इमेजिनरी फैंटम मनी से इन्फ्लेशन नहीं बढ़ा है। कई केसेस में ऐसा भी देखा गया, ठीक है। वो इकोनॉमिक एस्पेक्ट हो गया, उस पर हमको नहीं जाना है। हमें सिर्फ इतना मतलब है, फैंटम मनी मतलब ऐसा मनी जो इल्यूजन है, विच इज नॉट रियल, जो नेचुरल इकोनॉमिक सप्लाई डिमांड से क्रिएट नहीं हुआ, ठीक है। तो फैंटम का मतलब ये एग्जैक्ट स्टेटमेंट है जो हिंदू में यूज करा था। क्लियर हो गया ना? चलो, मतलब क्लियर है ना, इल्यूजन, नॉट रियल या गोस्ट, ये मतलब है। याद कैसे करें कि फैंटम का मतलब? वैसे बहुत बेहतरीन इकोनॉमिक यूज किया इसने यहाँ पे इस वर्ड। चलो, फैंटम का मतलब आपको याद है बचपन में हम एक चीज खाते थे, पक्का याद आया होगा। Now these phantom sweet cigarettes, इनका सिगरेट होना सिर्फ एक इल्यूजन है। ये जो मीनिंग देखा आपने, इल्यूजन नॉट रियल, ये असली में सिगरेट नहीं है। तो ये, ये टॉफीज होती थी, पता है ना आपको? हम लोग तो बस स्टाइल मारने के लिए इसको खाते थे, जबकि एक्चुअली चॉकलेट च्युइंगम टाइप की कुछ होती थी। तो फैंटम सिगरेट्स तो बस सिगरेट का इल्यूजन क्रिएट करती हैं, दे आर नॉट रियल. सच्चाई में वो क्या है, सिर्फ टॉफी है, ठीक है। वैसे अगर बचपन में आपने फैंटम खाई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैंने तो खाई है, बहुत बचपन में खाते थे, बड़ा क्रेज था नो उस तरह का। एनीवेज, तो क्रिएट हो phantom cigarette is just illusion, सच में नहीं होती सिगरेट, ठीक है। ऐसे याद कर लेना, या कोई और तरीका जो आपको कनेक्शन लगता है वैसे भी याद कर सकते हो। फोर्थ वर्ड प्रेसिपिस। प्रेसिपिस बहुत बेहतरीन वर्ड, मतलब देखिए थोड़ा ज्योग्राफिकल सा मतलब है इसका, पर इसको वर्बल में भी यूज करते हैं। प्रेसिपिस, हाँ, प्रेसिपिस का मतलब होता है वर्टिकल या steep face of a rock और क्लिफ। कोई भी रॉक या पहाड़, क्लिफ का जो कोना होता है उसका जो एकदम से ऊपर की तरफ फेस, मैं आपको फोटो दिखा दूं, क्लियर हो जाएगा आपको, मतलब बाद में देखते हैं। ये देखो, ये होता है प्रेसिपिस। क्लिफ या पहाड़ दिख रहा है, उसमें से एकदम से जो ये फ्लैट अपवर्ड वर्टिकल स्लोप जाती है, इसको बोलते हैं प्रेसिपिस। इसके फोटो ढूंढना बहुत मुश्किल हुआ था क्योंकि ज्यादातर फोटो जो है बहुत नेगेटिव टाइप के थे, जहां पे प्रेसिपिस पर लोग खड़े हुए हैं इस तरह से। दूर रहा करो भाई, ऐसी जगह से बिल्कुल पास नहीं आना चाहिए। मतलब समझ गए, ये ज्योग्राफी में प्रेसिपिस का मतलब होता है। अब देखिए, इसका मतलब ये होता है जब कोई नेशन बहुत क्रिटिकल पॉइंट पे खड़ा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्रिटिकल टाइम कि भाई पीछे बचे हो, आगे जाने पर ही नुकसान हो सकता है, वो क्रिटिकल टाइम, वो पीक टाइम को प्रेसिपिस बोलते हैं। एप्लीकेशन देखिए, the nation is at the precipice of an extremely challenging moment in her history. Hindustan और पूरी दुनिया अपने पूरे इतिहास में सबसे प्रेसिपिस मोमेंट पर खड़ी है, सबसे प्रेसिपिस है ये उनकी हिस्ट्री का। ये वो डिफाइनिंग मोमेंट है, अगर अभी ध्यान ठीक से नहीं रखा गया इकोनॉमी का, लोगों की हेल्थ का, तो बहुत ज्यादा नुकसान और हो सकता है। तो इस पीक मोमेंट को या एजी मोमेंट को बोलते हैं प्रेसिपिस, वो क्रिटिकल मोमेंट, ठीक है। मतलब कि ये आप देख सकते हैं, हो गया मतलब क्लियर। ये प्रेसिपिस होता है, याद कैसे करें फ्रेंड्स? प्रेस से याद कर लो, प्रेस जिससे कपड़ा आयरन करते हो आप, ये देख लो, प्रेस ऐसी होती है, प्रेस प्रेसिपिस का नहीं लग रहा आपको, ये पूरा पहाड़ नहीं दिख रहा आपको, ये पूरा पहाड़, और ये रहा उसकी एज जहां पे यहाँ पे इंसान खड़ा हुआ दिख रहा था।
ये यहाँ पे खड़ा होता है, तो ये और ये सेम नहीं लग रहा आपको। तो प्रेस भी जब ऐसे खड़े कर देते हैं, प्रेस जिससे आप कपड़े आयरन करते हो, तो वो भी तो बिल्कुल प्रेसिपिस की तरह है, एक बिल्कुल पहाड़ की तरह वर्टिकल क्लिप होती है यहाँ पे, बस वही चक्कर है यहाँ पे, ठीक है, वर्टिकल स्लोप पूरी। तो प्रेसिपिस से आप प्रेस याद कर लेना, और प्रेस कैसी होती है आप जानते हो। अब ये मत बोलना सर हम तो उसको आयरन बोलते हैं, अरे प्रेस बोल लो, वर्ड याद हो जाएगा, ठीक है, हम तो बचपन से प्रेस ही बोलते हैं, आप भी प्रेस बोल लो, ठीक है, क्लियर है बात। तो आप उससे याद कर लेना प्रेस, प्रेसिपिस मतलब प्रेस, प्रेस का आप स्टैंडिंग वाला जानते हो कि उससे क्या बिल्कुल शेप ऐसे होता है, ठीक है। लास्ट वर्ड हीट्रोजीनियस, हीट्रोजीनियस इसका मतलब आप जानते हैं, नहीं जानते हो मैं बता रहा हूं, इसमें कुछ कनेक्शन की जरूरत नहीं। हीट्रोजीनियस मतलब देखो, होमोजीनियस मतलब क्या होता है, uniform, this is a homogeneous solution of sugar, जो बिल्कुल यूनिफॉर्म है थ्रू आउट। तो हीट्रोजीनियस क्या होता है, यूनिफॉर्म ना हो। होमोजीनियस का उल्टा होता है हीट्रोजीनियस, ठीक है। तो हीट्रोजीनियस मतलब जो डाइवर्स होता है, वेरिड होता है, यूनिफॉर्म नहीं होता, ठीक है। एग्जाम्पल देख लो एग्जैक्टली पेपर से, the Indian education system has had a very heterogeneous response to the pandemic. ये हीट्रोजेनस नहीं बोलते, हीट्रोजीनियस बोलते हैं, ठीक है, क्लियर। मतलब कि इंडियन एजुकेशन सिस्टम में अभी जो पैंडेमिक आ रहा है कोविड नाइनटीन, उसका इस एजुकेशन सिस्टम ने बहुत वेरिड रिस्पॉन्स, कुछ लोगों ने बोला कि हाँ ये सिस्टम सही है, ऑनलाइन क्लास सही है, नई क्लास शुरू करनी चाहिए, बहुत सारे मल्टीपल ओपिनियन टैकल करने के लिए आए हैं इस चीज में। तो पैंडेमिक के रिस्पॉन्स में एजुकेशन सिस्टम के मल्टीपल रिस्पॉन्स, कोई एक धुन में नहीं बोल रहा है, सबके अलग अलग विचार, वेरिड विचार। तो समझ गए, होमोजीनियस मतलब यूनिफॉर्म, हीट्रोजीनियस मतलब वेरिड, वेरिएबल, ठीक है। तो ये था आपसे पांच वर्ड्स। मैं फ्रेंड्स आधा मिनट और लूंगा, जल्दी से रिवाइज करते हैं, बस आधा मिनट, ठीक है। सो प्रूडेंट मतलब स्टूडेंट या पेप्सोडेंट, दांतों का लंबे समय तक ख्याल रखना है, बहुत थॉटफुल रहना है, केयरफुल रहना है, तो पेप्सोडेंट का इस्तेमाल करिए, या प्रूडेंट से स्टूडेंट बना सकते हो। स्टूडेंट वो होता है जो केयरफुल रहता है, अपना समय बर्बाद नहीं करता, फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए सारे केयरफुली काम करता है। अगला वर्ड हला बलू मतलब एक फस होना, अप्रोर होना, हल्ला से आपने याद कर लिया था इसको। फैंटम मतलब कि ये फैंटम सिगरेट, बस मिट, ये टॉफी की तरह है, it is just a illusion of cigarette, it is not a cigarette, illusion बस, not real. Precipice, press, press का स्ट्रक्चर बिल्कुल उस क्लिफ की तरह होता है जिसका कोई एज होता है, बिल्कुल वर्टिकल सी क्लिफ, ठीक है। एक डिफाइनिंग, एक बहुत क्रिटिकल मोमेंट किसी भी समय का, किसी भी देश का, किसी भी हिस्टोरिकल इवेंट का, बहुत क्रिटिकल टाइम जो होता है किसी भी इंसान की लाइफ में या कंट्री की लाइफ में या पूरी दुनिया की बात कर सकते हो, क्रिटिकल मोमेंट, ठीक है, precipice. And the last word is heterogeneous. Homogeneous का उल्टा होता है, होमोजीनियस मतलब जो यूनिफॉर्म, हीट्रोजीनियस मतलब जो यूनिफॉर्म नहीं होता, इसका मतलब तो वैसे ही याद हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थे आज के पांच वर्ड्स, कल दोबारा मुलाकात होगी, इनको रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। कल मिलते हैं, thank you, have a nice day.